हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टू आवर चनल आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूं आज में एक नया डिसाइन लेकिया आप दो हूं यह भर्मा डिसाइन जो कि आपने ब्राइडल को काफी अच्छे से लगा सकते हैं तो चलिए हम जल्दी से दिजाईन वेले हों जिसका स्टार्टफ मईने लोटस से किया लियो की आई थाकि काफी अट्राक्टिव लग में नगई काफी डिल्गा सके और मेरी myślor जजादा अच्छी लग पाए Lotus की डिजाईन की border line लेके हम इसेnite Gerry करना चालू करेंगें ताकि यह अच्छे में भी हो जाए और जो डिजाईन घाल है उसमें जो जो बारिक-मारिक जगें के हमने रखिने रखे हैं उसई हमैं अच्छे में यह जो डार्क फिलिंग डिजाइन होती है यह इसलिए बनाई जाती है ताकि यह काफी अच्छा डिजाइन को लुप दे पाए स्टार्टिंग अगर डार्क हम करते हैं तो उपर की तरफ कलर वेसे भी कम आता है और अगर कोई डार्क डिजाइन होती है तो कलर का इशू थोड़ा सा कम हो जाता है कलर में हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है और अच्छा डार्क कलर हमें उपर निकल के मिलता है तो यह डिजाइन हम कोशिश करते हैं कि स्टार्टिंग पर रखें ताकि स्टार्टिंग थोड़ा सा डार्क लगे कलर में कोई इसा चेंजिस ना लगे फिलिंग वक का अच्छा होना बहुत जरूरी है बहुत ही ध्यान से हमें फिल करना है और बिल्कुल ध्यान लखे ऐसी दगे पर फिल ना हो जाए जहां आपने डिजाइन का लुप दिया है हमें दो तीन सीधी लाइने की इचनी है ताकि हम उसका जो डिफरेंस है वो दिखा और इसके लप्स को लेना हैं इसके लप्स बहुत भारी की से हमें लेना है बहुत मोटे-मोटे इसके लप्स ना हो इस चीज़ का धियान दखा है इसे हम बूते हैं डिजाइन के एन्ड करने पर बेल्ट बनाते है वह है ने करने वाले सीधी लाइन है चार बनाइए बनाइएगा और बीच में आप डिखाना होता है ताके वह एक त्रॉक आपको दे पाए यह बहुत अच्छा एक design लगता है इसमें हमें similar feeling नहीं करनी होती है थोड़ा आप changes कर सकते हैं अगर आपने light dark का शीर का ध्यान रखा तो इसमें आप काफी अच्छा change करके एक नया design बना सकते हैं बेंड का यह design में complete करते ही दुसरा next design खाऊंगी उससे पहले में ध्यान रखोगी कि मैंने जो checks का design लिया है वो एक dark checks का design होना चाहिए light नहीं होना चाहिए मैंने उस चीज का ध्यान लखते हुए यह चीज बनाई है इसमें ठीक checks का line लिया है मतलब एक मोटा checks का design लिया है ताकि light dark का shade इसमें दिख पाए और काफी अच्छे से यह look दे पाए आप देख सकते हैं इसका जो design का पुरा look है वो change हो गया है हमें 2-3 line लेनी है इसके लब्स लेने हैं जैसे हमने पहले लिये थे हमें वही step को फिर से follow करना है हम कलाई के यहां पर पहुचने के बाद कोई भी सीधा belt नहीं उठा सकते हैं कलाई के यहां से हमें design को change करना होता है finger के according हमें पूरे हतेली के design को cover करते वे finger पर जाना होता है तो इसलिए हमें कोई भी belt के design को हमें सीधा नहीं उठाना है उसके बाद हमें कुछ curve लेके और different एक look दिखना चाहिए क्योंकि यह part हमारा main ऐसा part होता है जो एक highlight होता है design में इसमें हमने ending belt का turning point के साथ एक design उठाया है एक curve के साथ एक belt का line उठाया है जिसे हम ending belt कहते हैं और इसे हमने straight ना उठाके हलका सा turn करके उठाया है और just for first finger पर जाते वे मैंने lotus के design को उठाया है lotus के size को हमें same रखना है ताकि वो बहुत attractive सा एक look दे पाए lotus के design को अच्छे से हमें लीना है एक turn आप देख सकते हैं एक right side देखा है दिया है मैंने और एक left side दिया है इस तरह सी आपको lotus के design को लीना है एक right side face करते हुए एक left side उसकी कली का direction होना चाहिए वो अच्छा लगीगा और इसमें आप जो ending belt है उसमें आप design को change कर सकते हैं आपको design को change करते वक्त ही ध्यान रखना है कि ending belt की जगे ending belt negative की जगे negative band की जगे band के design को ही उठाना है डिजाइन को change करते वक्त हमें इनák थ्यान रखना है कभी भी हमें ऐसा नहीं करना है कि हमें light design की जगें रखक डिक एंगर आप ऐसा change करते हैं तो आपके design का look भी थ्यासा change हो जाता है तो आप कुशाष करें कि वह डिजाइन अगर आप थोड़ा सा चेंज करते हैं तो इन चीज़ों का ध्यान के कि सीन जो चीज आपने उठाई है उसका अपोजिट वर्जन आपको उठाना है हम लोटस की डिजाइन को भी एंडिंग बार्डर से कवर करेंगे इसके हमने हल्की सी एंडिंग बार डाल दिया है अगर कोई डिजाइन आपसे नहीं बन पा रहा है तो उसकी जगे दुसरे चेक्स की डिजाइन को आप उठा सकते हैं जो आपको बहुत अच्छे से आता हो चेक्स के डिजाइन में सबसे जजादा इंपॉर्टंट होता है कि लाइन हम बहुत अच्छे से प्रॉपड एक सिक्वेंस के साथ ले पाए बहुत अच्छे से लाइनन हम उठानी है कोई भी लाइन एक दुश्य में मिक्स नहीं होने चाहिए, अगर लाइन है मिक्स होती है, तो बहुत हम डिजाइन को मेसी सा दिखा देते हैं, इसलिए इस चीज का ध्यान के कोई भी लाइन मिक्स ना हो, अगर ऐसा होता है तो आपकी डिजाइन अच्छी नहीं दिख है, इतना ज़्यादा फिलिंग वक हमें नहीं करना होता है, थोड़ा पार्टिशन में अगर आप भर्मा डिजाइन में फिलिंग वक करते हैं, तो काफी अच्छा आपका डिजाइन रहता है, और काफी अच्छा लुक हो दिता है, इसलिए हमें उसके अगर बहुत बड़ा पार्टिशन है, जहां पर आपको पूरा एकटा एक जैसा डिजाइन फिल करना है, तो उसमें आपको ये चीज़ चेंज कर देना है, कि उस ही भाग को दो डिजाइन में डिवाइट कर दे, ताकि वो चीज़ अच्छे से आपको मिल पाएं, टेक्स का डिजाइन बहुत बॉर्डर लाइन लेने वाली हूँ, और बॉर्डर लाइन लेने के बाद मैं फिलिंग बग उठाऊंगी, तो मैंने चेक्स वर्ग किया था, और उसके बाद मैंने बॉर्डर लाइन कंप्रीट करते हुए, अंदर की तरफ भी हमें जो बारिक फिलिंग है, वो करनी है, अगर हमने ऐसा मिस कर दिया उसको तो डिजाइन का लुक उठके नहीं आपाता है तो इस चीजसका ध्यान मा आपको इसपर लिफ के डिजाइन को उठाना है Пред यह हैंनकी का फिफ कर वाई है तो अगर आपने नहीं करिये तो जादा explain नहीं कर रही हूं अगर नहीं आता है तो आप comment box में जरूर बता है next time में उझे बहुत अच्छे से explain करके आपको ये बताने वाली हो अगर आप मुझे comment करते हैं तो बिलकुल भी नहीं भूलना है आपको जो चीज नहीं समझ आती है आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं और जो चुटी सी जगे बच्ची है महाँ पे मैंने spiral उधाया है spiral हमें बहुत ध्यान से और बिलकुल पास पास लेने हैं बिलकुल जगे नहीं चुटनी चाहिए spiral में अगर जगे चुटी है तो वह design बहुत ही गंदा लगने वाला है अगर ऐसा होता है तो आप ध्यान रख जयाना कि बिलकुल जगे खाली नहीं चुटने हैं जिस तरह यह भर्माहाथ है तो हमें हर जीस को बहुत ही अच्छे से बारी किसी फिल करना होता है तब ही वह कहलाता है बाकि तो designer हाथ हो सकता है तो आप समझे बार्माहाथ किसे कहते और बर्माहाथ को बनाने के लिए हमे finally ये design भी complete हो गया है हमारी बातों के साथ ये design कब complete हुआ हमें बिलकुल पता ही नहीं चला आपके साथ बातचीत करके आपके साथ मेरा work share करके मुझे काफी अच्छा लगता है तो ज़रूर आप मेरे channel को subscribe कर ले ताकि मेरा इसा अच्छा अच्छा work आपके साथ में share करती रहूं और आपका support मेरे साथ बना रहे है tips लगाना बिलकुल हमें नहीं बुलना है tips लगाने से ही finishing बढ़ती है तो ये हमें करना है और आप बताएए final look कि आपको कैसा लग रहा है comment करना बिलकुल ना बुले okay मिलते हैं next video में bye bye